Ali Amroha से सांसद हैं danish ali, और danish ali को bsp ने पार्टी से निष्कासित किया था और अब खबर आई है कि उन्होंने congress कर लिया है। कुछ समय पहले ही danish ali को पार्टी विरोधी गतिविधियों और पार्टी लाइन के खिलाफ बयानबाजी करने के आरोप में पार्टी से बाहर किया गया था और अब उन्हीं danish ali ने congress का दामन थाम लिया है। amroha से सांसद हैं danish ali, जो कि अब congress में शामिल हो गए हैं। तो एक महत्वपूर्ण सियासी अपडेट, बसपा से निष्कासित किए गए danish ali अब congress में शामिल हो गए हैं। amroha से सांसद हैं, bsp ने उन्हें पार्टी से निष्कासित किया था और अब उन्होंने congress का दामन थाम लिया है। तो congress में शामिल हो गए हैं danish ali, amroha से सांसद, बसपा से निष्कासित। और जिस वक्त उनका निष्कासन हुआ था और उनसे पूछा गया था कि अगला कदम क्या होगा, उस वक्त उन्होंने किसी भी तरह का कोई इशारा नहीं दिया था, लेकिन कयास जरूर तेज थे कि वो congress के साथ जा सकते हैं। लिहाजा चुनाव से ऐन पहले फर्स्ट फेज के लिए एक तरफ नॉमिनेशन शुरू हो चुके हैं और दूसरी तरफ उन्होंने ये कदम उठाया और congress ज्वाइन किया। congress में शामिल हो गए कुंवर danish ali, amroha से सांसद हैं और अब congress ज्वाइन कर चुके हैं। बसपा ने उन्हें निष्कासित कर दिया था और उनसे पूछा गया था कि वजह क्या बताई गई, लेकिन उस वक्त उन्होंने इसका साफ साफ जवाब नहीं दिया था।
है वो किसी से छुपी नहीं है। एक तरफ विभाजनकारी शक्तियां और दूसरी तरफ देश के गरीब, शोषित, वंचित, पीड़ित लोगों को न्याय दिलाने के लिए संघर्ष करने वाली शक्तियां हैं। तो चॉइस बहुत साफ है कि जहां पर हम जिस दोराहे पर खड़े हैं, आज वो फैसला लेने का वक्त आ गया था कि हमें अगर विभाजनकारी शक्तियों से लड़ना है तो rahul gandhi जी के नेतृत्व में इन।